नमस्कार दोस्तों तेरा मेरा चैनल में आप सभी मित्रों का हारदीक स्वागत है आज तेरा मेरा की टीम पहुंची है च्छापर वन विवाग जहां च्छापर के समासेवी कनियलाल जी स्वामी यहां पे उपस्तित है और उनके साथ उपस्तित है ऐसे व्यक्ति को हम आज दर्सकों को मिलवाना चाहेंगे जो पूरे भारत VS में कम से कम दो सो पक्षियों के आवाजों की मिमिकरी ये करते हैं उनके आवाजें अपने मुँए से निकालते हैं आज उनका परीचे हम जानना चाहेंगे कन्यालाल जी स्वामी से कि आप इनका परीचे हमारे दस्कों को दीजिए आप देवंदर जी मिस्त्री है उद्यपुर से बिलोंग करते हैं और पक्सियों के बारे में जो इनका सोध है एक-एक पक्सि पर वह कबिले तारीफ है, इक इनोंने बहुत गहराई तक सोध किया है उनका क्या कर्णेख़न है इनोंने काफ़ी गहराई तक जाना है लोगों को समझाया है और इसे बात ही है कि ये लगबग 200 पक्सियों की मिमिक्री कर सकते हैं यह सारी बता सकते हैं किसे बहुता है किसे खुद बहों के बताते हैं तो यह पुरे भारतवर्स में रिमिक었던 को जाने जाते हैं यह आज यहां तालशा परपदाओ नDayें इनकी परशनल्टी और इनका ज्यान ञवर यह और तर तो देवंदर जी आपके पारे में कुछ बताएं जिसे हमें थोड़ा सा राणिकारी में जिए तो साधालन रूप से काम करता हूं मेरा मशीन रिखा वर्क्स था मैं आम लोगों से थोड़ा ज्यादा सेंसिटिव था तो बच्पन से ही मैं पहाड़ों या उसमें कंदराओं में या ऐसे मैं घुश कर गए खेलने में ज्यादा बिल्यू करता था तो मुझे जीवन के बारे में पता लगता था ट्रेस आउट हो जाते तो दीरे दीरे मैं चोकी उदैबूर रहा तो वहां पर टूरिज्म और एको टूरिज्म में मुझे वह काफी चीज जानकारी थी तो मेरे शौक और मेरी जो सेंसिटिविटी थी लोगों से दूर रहने की तेज आवाजों से या चका चौन से तो वह मुझे इस और प्रेरिद करती गई और दीरे दीरे जब ये विक्सित अवस्था में होई तब का चौन की ओर मोडा कि वह क्यों किस तरह के खास पेड़ों में ही रहते या कहां रहते यह सब अध्यान उनकरे ख्रिया कलापे उनका महत्व क्या है स्वरिष्टी में या वो प्रयवरन में उसका रिलेशन निकालने में मुझे मज़ह आता था या उन्की संपरेशन ओछा समपरेशक्र किस तरह से होता है वो देखने में उनके आपस के बुक्लिखन को देखने में वो binge लिखता हूं और इसका कवर्यावर्ण से लुज्ट सेञ्चें क्या योगदान है उस गतिवीदी का वो मैं बताने की कोशिश करता हूं तो इस तरह से कई पक्षियों के मैंने अध्यान किया लगबग तेश जो जो मुझे खासियत लगी वो मैं लिखता गया लोगों को बताया जागरुप भी किया कहीं लोगों ने फोटोग्राफी विधा को चुकि मेरे बो फोटोग्राफी विचाए हो मैमल्स की फोटोग्राफी तो एक तरह से पिछले 15-20 साल से इसको पक्षियों की वज़ा से जो टुरिस्म हाया उसको बड़ोतरी देने के लिए के वो टाइगर से महीं या उस पैंथर से नहीं सभी को देखना पक्षियों से भी कि ये रंग र पक्षियों की मिमिक्री करने के रूप में जाने जाते हैं आपका चेहरा है वो चारों तरफ लोग ये देखते हैं कि आप मिमिक्री बहुतरी करते हैं तो मैं चाहूंगा कि आप कुछ पक्षियों की मिमिक्री करके हमारे दर्सकों को बताएं जैसे कोवे से शुरू करते है इस तरह से अब कोयल की बोली हो गई इस तरह है अभी जैसे शिकरा है यह उसकी आवाज है इसके लावा जैसे यह बुल बुल हो गया आप जैसे पी लक होते हैं यह इस तरह के पक्षी यह प्रीपाई हुआ प्रीपाई का सुनिया इसकी आवाज है बसंता की सुनिया है किस तरह से अभी जैसे यह आउल होते हैं यह ब्राउन हॉक आउल है इसी तरह से दोसरे जो है जो गुगु होते हैं यह रहा है जिसको इंडिया नहीं के लाओ गया इस तरह से तरह से पिर इसके अलावा जैसे हैं यह बाड आउल है जो यहां पर नहीं मिलता है तो यह पक्षी जब मैं इनकी आवाजे सुनता हूं तो इनके साथ जो बोल चाल करने के कोशिश निरंतर होती है तो उससे मुझे बड़ा अनंद मिलता और इनकी गति भी दिया और यह समझ में आया कि हमारे अलावा इनके पास सकते हैं इनके संकेत हैं इनकी पूरी गायन विधिये इनकी बाड दूसरे किह भलाई दूसरी जाती का shrinking को मतलब को समझ जाता है कितने परकार के पक्षियों की आवाजा आप निकाल सकते हैं सब जैसे अभी जैसा कुछ सारीडिक तकलिफ नहें थी तब तक मैं यह समझ लि तो मैं और जंगलों में जाके वापस सुनते हैं तो और ज्यादा प्रवर्ति होती उनको सुन करके तो लगबग सौ डेड़ सो तो मैं अभी इस अवस्था में निखाल ले दो जैसे कि यह समझी है यह थिकनी है और यह जो ग्रेट थिकनी इसकी आवास्ति इसी तरह एक और थिकनी है यह इंडियन थिकनी चोटी वाली है इसी तरह से कोई चीवरी है जैसे यह खूसट तो ऐसे जब प्रयोग करते न तो इनके जो अंदाज देखने को बिलते हैं इनकी तो यह अंदाज होता है कि यह कोई ऐसे ही प्राणी नहीं है इनका सबका अपना संसकार वानी गायन सब कुछ है जो हमारी तरह है इनके वी पूरी बोली का संप्रेशन है अभी एक टिकर्स मैंने यह नए पहली पर कद्loris कर सकता है तो यह पहले沃फ्प्शी यश् से बारे कि बोली तुम्हें पैचान लिया बाकिया और जारी उस पे शोध जैसे कोतवाल हो गया ब्लेक ड्रोंगों यह उसके आवाज तो यह शिक्रे वगएरा की जो यह भी मिमिकरी करता है आप जैसे टिटोड़ी है जिसको टिटाहरी बोलते हैं और रिवर्टर ना इन दोनों का ब यह रिवर्टर्न होगया अब ठिटेहरी है यह इसके अलग अलग और भी है इनका टों से इनकी खत्रे के संकेत की अलग अलग अवस्थाय पता लग जाती है जानकारी दी कि और पक्षियों की मिमिकरी करते हैं यह बच्छी जानकारी दी आप अब आप पहली वार चाह पर बहरने पदा रहे हैं यहां पर आपको किसा लगा और यहां क्या संभाव नहीं नजर आती है आपको मुझे तालचा पर एक बहुत यूनिक सेंक्चुरी लगी जो इतनी छोटी होने के बावजूद इतनी तरह के पक्षी और उनकी इतनी सारी संख्या खास करके जो स्पाइनी टेल लिजार्ड और इसका जो मौझूद की होने से यहां पर क्यों रैप्टर सा रहे हैं और पूरा जो एको सिस्टम देखने को मिला है वो अपने आपने एक बहुत दुरलब है और यह तरह से सीड बैंक है तालचा पर यह इस पूरे एको सिस्टम का और माइग जैमस चैन्चॐरी इसको विश्व की धरोहर के रूप में समझना चाहिए यह विश्व मे करोहर हूं निशाहदि जिस सच्छेडि का धरोहर के रूप में स्टेस होना चाहिए मैं यह सोचता हूं अरं दूसरे यहां पर टुरिज्म के आयाम जो क़लाकृतिया या आर्ट जो भी है उसका यहां संगम होना चाहिए और सब्सक्राइव के अलावा कि यहां पर टुरिस्ट है उसके लिए रेल्वे रेल्वे का यहां पर रे Kaiser रहेंगे तो थोड़ा ट्रैवलिंग का उचपेंश गम होगा तो यहां वाल्यूम जादा आएगा तो ट्रेन का रेगिलर होना इसको उदैपूर जैपूर या चितोड से रेगिलर जुड़ जाएगा तो काफी बड़ोतरी होगी इस दिशापे और इस सेंक्चुरी को उससे अगर कुछ आमदानी यह उसकी आयाम बदलते तो यह इसकी दरोहर को वि स्थापन दूसरी जगों के कर पाएंगे तो यह इस जगह की युनिकनेस है यह विश्व की धरोहर है तो यह थे हमारे साथ देवंदर जी चुनों ने ताल सापर की बारे में बहुत अच्छी जानकारी दी और हम तेरा मेरा चैनल और ताल सापर की निवासियों की और से दूनेवाइद गर्फित करते हैं और आपके उजूल विश्व की काम ना करते हैं